हम्म, बताओ नेक्स्ट टॉपिक बताओ, आज का टॉपिक क्या है? आज हम कहां से शुरू करेंगे बताओ? नामकरण के बाद में कौन सा टॉपिक है? हम्म,
उपसहसंयोजक यौगिक में बंधन।
यस यस, देखो सभी सुन लो, उपसहसंयोजक यौगिकों के नामकरण के बाद जो समावयवता का टॉपिक है वो इस बार सिलेबस से हट गया है, वो हम अभी कवर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग बोर्ड के सिलेबस के हिसाब से चल रहे हैं अभी, ताकि समय पर हमारा सिलेबस कंप्लीट हो। तो इसलिए हम जो हमारा टॉपिक है समावयवता का उसे हम छोड़ रहे हैं और हम कवर कर रहे हैं उपसहसंयोजक यौगिकों में बंधन, ठीक है। तो इसे आ, ये देखो, ये टॉपिक है हमारे सामने 9.13, बुक में भी आप देखते जाओ, उपसहसंयोजक यौगिकों में बंधन। अच्छा, उपसहसंयोजक यौगिकों में कौन सा बंधन है और कहां है वो बंधन, बताओ भाई। हम शुरू से ही बात करते आ रहे हैं कि उपसहसंयोजक यौगिक कौन से हैं जिनमें धातु और लिगेंड के बीच में कौन सा बंध बनता है, बताना जरा, बोलो।
उपसहसंयोजक बंध।
उपसहसंयोजक बंध बनता है। तो अब हम इसी की बात करेंगे, इसी बंध की, कि ये बनता कैसे है। अब हमने देखो उपसहसंयोजक यौगिक होते क्या हैं, उनके बारे में कई शब्द हैं वो हमने सीख लिए, नाम कैसे लिखते हैं वो हमने सीख लिया, ठीक है। अब हम ये बात करेंगे कि ये जो बंध है जिसकी वजह से ये इन यौगिकों का जो पूरा जो वर्ग है वो ही अलग हो गया, उपसहसंयोजक यौगिक जिनको बोलते हैं। ये जो बंध है उपसहसंयोजक बंध लिगेंड और मेटल के बीच में, ठीक है, जिसमें आ, मेटल किसका काम करता है, ग्राही का। यह इलेक्ट्रॉन, यह ग्राही का काम करता है अपने खाली कक्षक में, इससे आ, खाली कक्षक का इसके साथ अतिव्यापन करता है लिगेंड के भरे हुए कक्षक के साथ, और लिगेंड के पास होते हैं एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, या तो एकल इलेक्ट्रॉन युग्म की आ, आ, वजह से, या फिर इसके ऊपर ऋणावेश होता है उसकी वजह से इसके ऊपर ज्यादा इलेक्ट्रॉन होते हैं, अधिक इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है और यह दाता का काम करता है। तो इस टॉपिक में हम यह पढ़ने वाले हैं कि यह उपसहसंयोजक बंध कैसे बनता है, यह उपसहसंयोजक बंध किस तरह से लिगेंड और मेटल के बीच में बनता है। तो इसके लिए हमारी बुक में एक सिद्धांत दिया हुआ है, वो कौन सा है बोलना जरा।
सहसंयोजक बंध सिद्धांत।
नहीं नहीं, संयोजकता बंध सिद्धांत, ठीक है, ये है संयोजकता बंध सिद्धांत। अच्छा, इस सिद्धांत को किसने दिया था बताना जरा?
पोलिंग ने।
पॉलिंग ने दिया था, पॉलिंग ने यह सिद्धांत दिया था। अब देखो शुरू शुरू में हुआ क्या, थोड़ा सा मैं बता देता हूं बैकग्राउंड में। शुरू शुरू में ये जो उपसहसंयोजक यौगिक थे, इनकी संरचना कैसी होती है इसका किसी भी वैज्ञानिक को पता नहीं चल पा रहा था। सबके लिए एक ये पहेली था कि इसमें कौन सी बंध, कौन सा बंध बनता है, किस तरह से बनता है और इनकी संरचना कैसी होती है, ठीक है। तो इसके लिए फिर क्या हुआ, पोलिंग ने एक संयोजकता बंध दिया था जिससे हम जो सामान्य अणु होते हैं, जैसे वाटर हुआ, NH3 हुआ, ये आपने ग्यारहवीं क्लास में चैप्टर फोर में पढ़ा होगा कि जो सामान्य अणु होते हैं, रासायनिक अणु, उनकी संरचना के लिए पोलिंग ने वहां पर संयोजकता बंध सिद्धांत दिया था। तो फिर पोलिंग ने ये कहा कि ये जो मेरा संयोजकता बंध सिद्धांत है जिससे सामान्य रासायनिक अणुओं की संरचना की व्याख्या की जा सकती है, इससे हम उपसह संयोजक यौगिकों की व्याख्या भी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली वही सहसंयोजकता बंध सिद्धांत है जो सामान्य रासायनिक अणुओं के लिए पोलिंग ने दिया था, जो आप क्लास 11 चैप्टर 4 में पढ़ चुके हैं, जिसमें संकरण और वीएसईपीआर थ्योरी ये हम पढ़ते हैं ना, वो इसी में पढ़ते हैं, ठीक है। तो अब फिर पोलिंग ने लेकिन ये कहा कि जो हमारे संयोजकता बंध सिद्धांत के मूल अवधारणाएं हैं उनमें बस यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा चेंज करेंगे हम। और चेंज क्यों करेंगे? क्योंकि यहाँ पर यह विशेष बंध बन रहा है उपसह संयोजक बंध, और यहाँ पर उपसहसंयोजक बंध बन रहा है, ठीक है। तो अब पोलिंग ने देखो क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए, ये मैं पहले आप लोगों को आ, हम लोग पहले मैं वैसे ही बता देता हूं, फिर हम लोग ये जो बुक के जो पॉइंट है इनको एक एक देखेंगे, ठीक है। पहले मैं जो आपको एक जनरल बात बताता हूं उसको समझ लो, वो यदि समझ जाओगे तो आपको बाकी चीजें भी समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब हम वापस यहीं से स्टार्ट करते हैं, बोर्ड आपके सामने है। उपसहसंयोजक बंध किस तरह से बनता है, पहली एक चीज मैं क्लियर कर दूं, ये उपसहसंयोजक बंध और संयोजक वो सहसंयोजक बंध, इनमें सिर्फ बनने के तरीके में अंतर होता है। बनने के बाद में यह पहचानना बहुत मुश्किल है कि वो सहसंयोजक बंध है या उपसहसंयोजक बंध है, ठीक है। तो अब यहां पर धातु और लिगेंड के बीच में जो उपसहसंयोजक बंध बनता है वो वैलेंस बॉन्ड जो थ्योरी है, संयोजकता बंध सिद्धांत को valence bond theory भी बोलते हैं, वीबीटी, ठीक है। तो हम इसको बोलेंगे अब वीबीटी, पूरा सह संयोजक वो ये संयोजकता बंध सिद्धांत न बोल करके वीबीटी बोलेंगे, ठीक है। तो ये जो सिद्धांत है यानी कि valence bond theory VBT, इसके दो मेन पॉइंट है, वो आप नोट करते जाओ। पहला पॉइंट है इसमें संकरण, ये दो मेन शब्द हैं इसके, एक है संकरण, ठीक है, दूसरा इसमें शब्द है अतिव्यापन। ये मेरे को बता दो भाई, क्योंकि ये इस थ्योरी को समझने के लिए इन दोनों का मतलब पता होना चाहिए। और ये कहाँ थे? ये थे क्लास 11 चैप्टर 4, ठीक है। अब संकरण का बताओ, किसी को भी आइडिया है तो, किसी को भी संकरण का आइडिया है तो बताओ भाई, बोलो संकरण क्या होता है? कहीं भी आपने कोई भी संकरण का प्रकार जानते हो, संकरण के बारे में कुछ भी जानते हो, वो एक या दो लाइन बता दो, एक लाइन बता दो कि संकरण इसमें ये संकरण होता है या संकरण में ये होता है, कुछ भी संकरण के बारे में जो जानते हो वही बता दो,
जब दो या लगभग ऊर्जा या असमान आकार की कक्षकें आपस में मिश्रित होकर समान ऊर्जा व समान आकार की कक्षकें बनाती है।
बोलो। हम्म, यस यस, हम्म हम्म, हाँ, ये बिल्कुल सही परिभाषा है, ये बिल्कुल सही परिभाषा है, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि संकरण कैसे होता है। देखो कोई भी आ, चलो हम बात करेंगे अभी, मैं बताऊंगा तब, है ना। अब अतिव्यापन के बारे में बता दो, कोई भी, कोई भी अतिव्यापन क्या होता है? कक्षकों के बीच में बंध बनने के लिए अतिव्यापन होता है, क्या है ये अतिव्यापन?
दो कक्षकें आपस में मिश्रित होकर एक बंध का निर्माण करती है।
हाँ, उसे अतिव्यापन कहते हैं। तो valence bond theory ने भी यही कहा है कि पहले तो केंद्रीय धातु परमाणु के संयोजकता कोश में उपस्थित कक्षकों का संकरण होता है और उसके बाद में वो संकरित कक्षक, संकरित कक्षक लिगैंड के भरे हुए कक्षकों के साथ अतिव्यापन करके उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं। ये लो बस, ये सिंपल सी वीबीटी है, दो शब्दों का यूज लिया उन्होंने। तो भाई वीबीटी के अनुसार उपसहसंयोजक यौगिक बनने के दो स्टेप हो गए। पहला स्टेप कौन सा हुआ? संकरण का। दूसरा स्टेप कौन सा हुआ? अतिव्यापन का। तो अब लिख लो पहला स्टेप, लिखो केंद्रीय धातु परमाणु अपनी समन्वय संख्या के बराबर, केंद्रीय धातु परमाणु अपनी समन्वय संख्या के बराबर खाली परमाणु कक्षक उपलब्ध कराता है। खाली कक्षक लिख दो सीधा ही, खाली कक्षक उपलब्ध कराता है। ये खाली कक्षक, ये खाली कक्षक संकरित होकर, ये खाली कक्षक संकरित होकर नए समान ऊर्जा वाले संकर कक्षकों, ये खाली कक्षक संकरित होकर नए समान ऊर्जा वाले संकर कक्षकों का एक नया समूह बनाते हैं। ये खाली आ, कक्षक संकरित होकर संकर कक्षकों का एक नया समूह बनाते हैं। ये तो हो गया पहला स्टेप, ठीक है। अब दूसरा स्टेप लिखो। धातु, धातु के या केंद्रीय धातु लिख लो, केंद्रीय धातु परमाणु के, स्टेप नंबर दो है ये, केंद्रीय धातु परमाणु के यह संकरित कक्षक, यह आ, खाली संकरित कक्षक लिख लो, खाली या रिक्त, केंद्रीय धातु परमाणु के यह खाली संकरित कक्षक लिगेंड के भरे हुए कक्षकों के साथ, केंद्रीय धातु परमाणु के यह खाली संकरित कक्षक लिगेंड के भरे हुए कक्षकों के साथ अतिव्यापन कर उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं।
ठीक है। अब इसमें ये चीज तो आपने लिखी ली होगी जो मैंने अभी इसमें बोर्ड पे लिखा है, धातु है वो ग्राही का काम करता है और लिगेंड है वो दाता का काम करता है, ठीक है। अब इसमें है ना एक चीज, एक पॉइंट और लिख लो, वो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लिख लो। इस सिद्धांत के अनुसार, इस सिद्धांत के अनुसार उपसह संयोजक यौगिकों की ज्यामिति, इस सिद्धांत के अनुसार उपसह संयोजक यौगिकों की ज्यामिति संकरण पर निर्भर करती है, संकरण के प्रकार पर निर्भर करती है, संकरण के प्रकार पर निर्भर करती है। जैसा संकरण का प्रकार होगा वैसी ही उपसह संयोजक यौगिक की ज्यामिति होगी। तो ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इस थ्योरी के ये सारे के सारे तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसमें ज्यादा कुछ दम वाली बात नहीं है। अब हम देखते हैं कि किस तरह से ये बंध बनता है। तो सबसे पहले तो हमने लिखा है संकरण, ठीक है, उसके बाद में अतिव्यापन, उसके बाद में आ, हाँ जो लास्ट का तीसरा पॉइंट लिखा है ना उसके नीचे ये टेबल बना लो फटाफट। देखो समन्वय संख्या, ये तो हो गई हमारी समन्वय संख्या। समन्वय संख्या बताओ, आ, हमने पढ़ा है समन्वय संख्या चार होती है, तो कौन कौन सी संरचनाएं संभव है बताओ। समन्वय संख्या में चार चार हो तो ज्यामिति क्या, कौन कौन सी ज्यामिति या संरचना संभव है संकुल की, बताओ भाई।
चतुष्फलीय बहुफल।
एक तो होती है चतुष्फलकीय और एक होती है वर्ग समतलीय, ठीक है। तो समन्वय संख्या चार हो तब संकरण दो प्रकार का हो सकता है, एक तो है sp3 और एक है dsp2। जब sp3 संकरण हो तब संरचना होती है चतुष्फलकीय, इसको पूरा लिख लो, और इसमें होती है वर्ग समतलीय, ठीक है। समन्वय संख्या जब छह हो तब संकरण क्या हो सकता है, D2 sp3 या फिर sp3 D2। और जब समन्वय संख्या छह हो और यह संकरण हो तो संरचना होगी अष्टफलकीय, फलकीय, पूरा लिख लो, ठीक है।
फलीय।
तो यह हो गया हमारा तीसरा पॉइंट भी पूरा, ठीक है। अब हम सीधा ये देखते हैं कि कोई भी यौगिक कैसे बनता है, ये तीन पॉइंट उसमें कैसे होते हैं और वह यौगिक कैसे बनता है। इसके लिए हम चलते हैं सीधा बुक में, हमारी बुक में चलते हैं और ये हमारी बुक है आपके सामने। अब इसका सबसे पहला पॉइंट देखो, केंद्रीय धातु परमाणु में आवश्यकता अनुसार निर्धारित संख्या में रिक्त एस पी डी परमाणुवीय कक्षक होते हैं जो लिगेंडों की संख्या के बराबर होते हैं। चलो ठीक है, अच्छी बात है। उसके बाद केंद्रीय आयन के लगभग समान ऊर्जा युक्त एस पी डी, हाँ ये पॉइंट हमारे काम का है। ये देखो, केंद्रीय आयन के लगभग समान ऊर्जा युक्त, ध्यान इस शब्द को दे, देखना, हमेशा संकरण में जिनकी लगभग समान ऊर्जा होती है वही कक्षक भाग लेते हैं। तो केंद्रीय आयन के लगभग समान ऊर्जा युक्त रिक्त, ये भी देख, देखना, यहाँ पर केंद्रीय धातु आयन के केवल जो रिक्त कक्षक हैं वही संकरण में भाग लेते हैं। दो शर्तें हो गई देखो यहाँ पर, एक तो उनकी लगभग समान ऊर्जा होनी चाहिए, एक वो रिक्त होनी चाहिए। रिक्त एस पी डी परमाणुवीय कक्षक आपस में मिश्रित हो, हो करके संकरित कक्षक बनाते हैं, ठीक है। तो कौन-कौन से कक्षक हो सकते हैं? एस पी डी हो सकते हैं, ये लगभग समान ऊर्जा के होते हैं और रिक्त होते हैं, ठीक है। ये मिश्रित होकर के संकरित कक्षक बनाते हैं। ये हमारा पहला पॉइंट है जो हमने लिखा है नोटबुक में। आगे देखो, ये संकरित कक्षक लिगेंडों के उन कक्षकों के साथ अतिव्यापन करते हैं जो बंधन हेतु इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करते हैं। सही बात है भाई, लिगेंड के भरे हुए कक्षक के साथ अतिव्यापन करते हैं, जो हमारा पॉइंट नंबर दो हमने लिखा है। इस प्रकार निर्मित बंध दिशात्मक होते हैं। हमेशा ध्यान रखना, अतिव्यापन से बने हुए बंध हमेशा दिशात्मक होते हैं। सहसंयोजक बंध दिशात्मक होता है। तो अतिव्यापन से बंध यहाँ भी बना हुआ है, यहाँ भी अतिव्यापन से बंध बनता है, इसलिए इसे कहते हैं, ये बंध भी जो उपसहसंयोजक बंध होते हैं, संयोजकता बंध सिद्धांत ये कहता है कि ये भी दिशात्मक होते हैं, ठीक है। अब, अब, अब यहाँ पर दो शब्द आ गए भाई, ये नोट कर लो, मैं बताऊंगा अभी। निम्न चक्रण संकुल और उच्च चक्रण संकुल, ये मैं बताऊंगा।
सर
अष्टफलकीय, हाँ बोलो।
सर बुक ही नहीं दिख रही।
बुक नहीं दिख रही, वेरी गुड, अब दिखेगी। अब भी नहीं दिख रही क्या?
नो सर।
कोई बात नहीं, अब भी नहीं दिख रही।
तो आ रहा है ये आ रहा है।
एक मिनट रुको, बाकी लोगों को दिख रही है क्या? बाकी लोग बोलो।
हाँ सर।
Yes sir.
सर।
हाँ, बाकी लोगों को दिख रही है, इसका मतलब, अ, तुम्हारे एंड पे कोई प्रॉब्लम है, है ना? हो सकता है इंटरनेट कनेक्टिविटी पुअर हो, इसलिए जो शेयर्ड स्क्रीन होती है ना वो नहीं दिखती कई बार। अब आ रही है Rajshree?
Yes sir.
Okay, good good. तो मैंने दो शब्द हैं वो अंडरलाइन किए हैं, गोला बनाया है, उनको पहचान लो भाई। निम्न चक्रण संकुल, उच्च चक्रण संकुल, ये अष्टफलकीय संकुलों में ही होते हैं, यह चतुष्फलकीय में नहीं होते हैं। यह बात इन्होंने यहाँ पर नहीं लिखी है, तो यह बात इन्होंने यहाँ पर नहीं लिखी है, यह सिर्फ, अ, अष्टफलकीय में होते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, हम इसे देखेंगे। डी एस पी टू संकरण से वर्ग समतलीय, एस पी थ्री संकरण से चतुष्फलकीय, और इन दोनों से अष्टफलकीय, ये हमने लिख लिया, ठीक है। तो एक तरह से ये सारे हमने लिख लिए हैं। अब जो बची हुई चीजें हैं, निम्न चक्रण संकुल, उच्च चक्रण संकुल, वो हम देखेंगे और मैं आपको समझाता हूं किस तरह से संयोजकता बंध सिद्धांत के आधार पर कॉम्प्लेक्स या संकुल बनता है। सबसे पहला उदाहरण क्या दिया हुआ है बताओ? सबसे पहला उदाहरण किसका है भाई?
टेट्रा
N I C N four, N I C N four. इससे पहले इसके अगला उदाहरण कौन सा है कॉम्प्लेक्स का? Number two, nickel tetrachloride.
N I
तो सबसे पहले हम निकिल टेट्राक्लोराइड का उदाहरण देखते हैं। अब जो मैं बताने जा रहा हूं उसको समझते हुए चलो। ये आ गए हम ब्लैक बोर्ड पर और हमने एग्जाम्पल लिया एन आई सी एल, आ, ये थोड़ा सा गलत हो गया, ये तुम लोगों को भी पकड़ में आ गया होगा। जो भी एक परमाणु होता है उस पे ब्रैकेट कभी नहीं लगाते हैं, ठीक है। सी एल फोर ऐसे ही लिखते हैं। अब इस पे चार्ज होगा मेरे ख्याल से टू माइनस, ठीक है। ये स-, आ, अब यह जो संकुल है ना, वो हम इसकी व्याख्या वीबीटी के आधार पर कैसे करते हैं, संयोजकता बंध सिद्धांत के आधार पर कैसे करते हैं, कैसे पॉलिंग ने बताया कि इसका निर्माण हुआ, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले संकरण होता है। संकरण किसमें होता है देखो, सबसे पहला जो स्टेप है वो है संकरण का। संकरण किसमें होता है? केंद्रीय धातु आ-, आयन या परमाणु के रिक्त कक्षकों में। देखो सबसे पहले हमें निकिल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना पड़ेगा यहाँ पर। तो आ, निकिल का परमाणु क्रमांक बताओ, जल्दी बोलते जाओ। अब देखो
अट्ठाईस।
अट्ठाईस।
28। निकिल का परमाणु क्रमांक 28 होता है। तो 28 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताओ, फटाफट बोलते जाओ। देखो सिर्फ संयोजकता को उसका बोलना है लास्ट।
D three eight
हाँ, डी थ्री
four S two.
नहीं, डी थ्री तो नहीं होता, मैंने बहुत सिंपल सा बताया हुआ है।
D sorry sir three D eight
ये वाला तो डी पे चला जाएगा। हाँ बोलो।
Three D eight
four S two
yes, three D eight और वो टू चला जाएगा फोर एस पे, तो हो गया three D eight four S two. ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। लेकिन यहाँ पर ये एन आई जो है वो उदासीन परमाणु थोड़ी है, ये तो उदासीन परमाणु है ना हमारा, ठीक है। वहां पर उदासीन थोड़ी है, यहाँ पर तो इसकी कुछ ऑक्सीकरण अवस्था है। बताओ कितनी ऑक्सीकरण अवस्था है यहाँ पर? एन आई की ऑक्सीकरण अवस्था क्या हुई?
plus two.
प्लस दो।
यस, ये हुई प्लस दो, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, परमाणु या आयन के ऊपर यदि आवेश लिखते हैं तो पहले संख्या लिखते हैं, बाद में आवेश लिखते हैं। याद रहेगी ये चीज,
Okay sir.
ठीक है। पहले संख्या लिखते हैं, यदि कोई ये लिख देगा, ये लिख देगा, वो वहीं गलत हो गया, पूरी किताब में देख लेना, ऐसा कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। हमेशा मिलेगा ये तरीका। लेकिन, लेकिन यदि उसका आवेश कहीं लिखते हो आप लोग, जैसे इसका आवेश बराबर इतना हुआ, तो उसमें हम प्लस पहले लगाते हैं। यदि इसकी ऑक्सीकरण अवस्था ऐसे लिखोगे, ऑक्सीकरण अवस्था निकिल की बराबर, तब वहां दो प्लस नहीं लिखेंगे, वहां लिखेंगे प्लस दो, ठीक है। तो ये तो बात बात की हुई। अब मुझे ये बताओ, जो निकिल प्लस दो है उसकी आ, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताओ, बोलो।
Three D four S
यहां पर हम लिख देते हैं थ्री डी। चलो मैं बताता हूं, इधर देखो निकिल, अब हम लिखेंगे निकिल टू प्लस का ऑक्सीकरण अवस्था, वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इसमें से दो इलेक्ट्रॉन हम उड़ा देंगे तो ये चले जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन एस वाले, तो कितना बच गया थ्री डी एट, ठीक है। एस क्या हो गया खाली, फोर एस जीरो हो गया, ठीक है। अब हम इसका बॉक्स जो प्रस्तुतिकरण है वो बनाते हैं, बॉक्स रिप्रेजेंटेशन बनाते हैं, बॉक्स में इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो डी, डी में कितने कक्षक होते हैं बताना जरा, डी में बोलो भी फटाफट।
पाँच। पाँच।
हम्म, डी में कितने होते हैं?
पाँच।
पांच, पांच। तो ये हमने बनाए पांच, दो तीन चार, आ, ये हो गए पांच अपने आप ही, ठीक है। आठ इलेक्ट्रॉन भरने हैं, तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक एक इलेक्ट्रॉन देंगे क्या?
हाँ सर।
हाँ, सबसे पहले एक एक इलेक्ट्रॉन रखेंगे। अब सबको एक एक मिल गया, उसके बाद में इनका युग्मीकरण करेंगे। तो अब तीन इलेक्ट्रॉन बच रहे हैं हमारे पास। हमने इसको किया पहला, फिर दूसरा इसको दिया, तीसरा इसको दिया, हो गए आठ इलेक्ट्रॉन। और हमारी क्लास दस मिनट की है, एक बार जुड़ जाना है ना।
तो ये हो गया आठ इलेक्ट्रॉन, ये फोर एस खाली है, ये फोर पी है और ये है थ्री डी आठ, ठीक है, ये आठ इलेक्ट्रॉन, ये फोर एस। अब बच्चों देखो होगा संकरण, संकरण कहाँ होगा सुन लो, संकरण होगा इसको, इस यहाँ पर कितने संयोजकता बंध बनने हैं कौन बताएगा? इसका समन्वय संख्या कितना है बताओ जरा निखिल का। चार समन्वय संख्या है, चार क्लोरीन, क्लोराइड लिगेंड जुड़े हुए हैं, एक क्लोराइड लिगेंड एक बंध बनाता है, एक दंतुक लिगेंड होता है क्लोराइड लिगेंड, तो एक दंतुक बंध हुआ, चार क्लोराइड लिगेंड है तो चार संयोजकता, चार उपसह संयोजक बंध, और चार उपसह संयोजक बंध तो संयोज, समन्वय संख्या चार हो गई। तो ध्यान रखना जितनी समन्वय संख्या होती है उतने ही खाली कक्षकों में संकरण होता है, सुन लो, ठीक है। और संकरण हमेशा पहले खाली कक्षक से स्टार्ट होता है, पहला यदि यहाँ मिलता है तो यहाँ से होगा, यहाँ मिलता है तो यहाँ से होगा, यहाँ मिलता है तो यहाँ से होगा। हम चलेंगे यहाँ से, स्टार्ट यहाँ से करेंगे, ये भी खाली नहीं, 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 ये खाली मिल गया फोर एस, यहाँ से संकरण कराएंगे। ये लो कब तक कराएंगे, जब तक कि हमें चार खाली नहीं मिल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें चार उपसहसंयोजक बंध बनाने होते हैं। ये हम चले एक, ये हम चले दो, ये हम चले तीन, ये हम चले चार। ये लो भाई हमें चार खाली कक्षक मिल गए। इन चार खाली कक्षकों में अब संकरण होगा, ये आपस में मिश्रित होकर के चार समान ऊर्जा के कक्षक बनाएंगे। अभी इनकी ऊर्जा अलग-अलग है, एक तो फोर एस है और तीन फोर पी है, इनकी ऊर्जाओं में अंतर है, ठीक है। तो ये तो हो गया संकरण से पहले की स्थिति। अब है संकरण के पश्चात, ये मैं लिख रहा हूं, आप लोग लिखते जाओ। संकरण के पश्चात, संकरण के पश्चात क्या हुआ, देखो ये जो डी वाले हैं ये तो ऐसे कैसे रहेंगे, इनमें तो हमने कोई चेंज नहीं किया, थ्री डी तो ऐसे की ऐसे आ जाएंगे ये। इनका क्या हुआ देखो, ये चार अब मिल गए और इन्होंने एक नया समूह बना लिया जैसा हमने लिखा है, और ये लो बन गए चार। तो ये चार नए संकरित कक्षक बन गए। अच्छा, यहाँ संकरण का प्रकार कौन सा हुआ, यहाँ देखो भाग लिया एक तो एस ने, एक तो एस कक्षक भाग ले रहा है, और तीन कक्षक कौन से हैं बताओ जरा, बोलो। पी। संकरण में भाग लेने वाले कक्षक सुन लो, एक तो एस और तीन पी, तो संकरण का प्रकार हो गया एस और पी थ्री, एस पी थ्री, क्योंकि एक तो एस है और तीन पी भाग ले रहे हैं, ये रहा एक दो तीन, तो ये हो गया एस पी थ्री। तो यहां पर संकरण का प्रकार हो गया एस पी थ्री। सुनो, तुम लोगों ने अभी तीसरे पॉइंट में ये लिखा है कि जब एस पी थ्री संकरण का प्रकार हो तब संरचना क्या होगी, बताना जरा।
चतुष्फलीय।
विरक्तन चतुष्फल।
चतुष्फलकीय। तो इस तरह से चतुष्फलकीय, तो इस तरह से वीबीटी के अनुसार इसकी संरचना हमें पता चल गई, वो है चतुष्फलकीय। अब देखो आगे क्या होगा, ये तो है असंकरित कक्षक, है ना, असंकरित, आगे लिख लेना, ये है संकरित कक्षक, संकरण का प्रकार sp3, ऊर्जा सबकी बराबर, अभी खाली है। अब क्या होगा, चार लिगेंड, कौन से लिगेंड है यहाँ पर, Cl minus, ये आएंगे मैदान में, ये अपने इलेक्ट्रॉन के साथ आएंगे, ये कहेंगे धातु को कि तुम्हारे पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, कोई बात नहीं, हमें सिर्फ संकरित कक्षक दो, हम इलेक्ट्रॉन देंगे और उपसहसंयोजक बंध बनाएंगे। इनके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है ऋणावेश के रूप में, इन्होंने अपने अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट किए और चार उपसहसंयोजक बंध बना लिए। बन गया हमारा संकुल, जिसमें निकिल केंद्रीय अवस्था में है, केंद्रीय परमाणु है और चार Cl ligand उसके चारों तरफ हैं। संरचना हमारी बन गई चतुष्फलकीय, आगे लिख लेना इसको। और इसकी संरचना ऐसी रहेगी निकिल केंद्र में। चतुष्फलकीय कैसे बनाते हैं भाई, मेरा पेन देख लो कैसे चल रहा है, एक यहाँ, ए, आ, ये थोड़ा सा गलत हो गया तो कोई बात नहीं, मिटा देते हैं इसको। पहले लिगेंड लिख लेते हैं, ये लो, ये एक Cl ligand, ये एक Cl ligand, ये माइनस, ये माइनस हम यहाँ नहीं लगाएंगे, एक बार के लिए यहाँ से भी हटा देते हैं। ये Cl ligand और ये Cl ligand और ये लो, ये उपसहसंयोजक बंध में तीर बनाना जरूरी है क्योंकि एक दाता है एक ग्राही है, है ना। अब ये चतुष्फलकीय है तो ये लो भाई, इसकी संरचना चतुष्फलकीय हमने बना दी, ठीक है। ये लो चतुष्फलकीय बन गया। थोड़ा सा पेन चेंज कर लेते हैं ताकि आराम से दिख जाए। हम्म, ये लो, ठीक है, ये हमने इसका चतुष्फलकीय बना दिया। और इसके ऊपर कितना आवेश है, दो माइनस, ये बनाया स्क्वायर ब्रैकेट, ये बनाया दो माइनस। अब ये इसकी NiCl4 की स्ट्रक्चर आपके सामने है। यह चतुष्फलकीय है, संकरण sp3 है। पहला स्टेप क्या था बताना जरा, पता चल गया आप लोगों को? देखो पहले क्या हुआ, हमें क्या क्या चाहिए, धा-, धातु परमाणु का पर, आ, वो नंबर चाहिए हमें, कौन सा, क्या बोलते हैं इसको, परमाणु क्रमांक। परमाणु क्रमांक से हमने लिखा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये उदासीन का हो गया। फिर हमने निकाली ऑक्सीकरण अवस्था, फिर ऑक्सीकरण अवस्था के हिसाब से उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा, ठीक है। फिर हमने उसका बॉक्स वाला ये जो प्रस्तुतिकरण है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का ये बनाया। फिर हमने देखा कि हमें कितने बंध बनाने हैं, उपसहसंयोजक चार, तो हम चार खाली कक्षकों तक संकरण करवाएंगे, यहां तक संकरण आएगा। संकरण में एक एस और तीन पी भाग लेंगे तो हो गया संकरित, आ, ये sp3 संकरित कक्षक हैं, चार के चार, हमें नया स-, सेट एक मिल गया, ठीक है। ये है संकरित कक्षक, ठीक है, ये sp3 कक्षक है। अब यहाँ पे कोई भी S नहीं है, कोई भी P नहीं है, इनका नया नाम मिल गया, ये चार sp3 है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये sp3 संकरित कक्षक हो गए, ये खाली कक्षक हैं, लिगेंड आएगा, अपने इलेक्ट्रॉन इनको देगा, दाता का काम करेगा और उपसहसंयोजक बंध बनाएगा। इस तरह से धातु परमाणु के चारों तरफ चार उपसहसंयोजक बंध बन गए। और sp3 संकरण में ये जो संकरित कक्षक हैं ये धातु के चारों तरफ किसमें व्यवस्थित होते हैं, चतुष्फलकीय संरचना में। तो चतुष्फलकीय ज्यामिति हो गई हमारे कॉम्प्लेक्स की, और उसे हम इस तरह से दिखाएंगे। जो इसका आवेश है टू माइनस, वो पूरे संकुल के ऊपर है, ध्यान रखना, हमारा संकुल है ये, देख लो क्या है, NiCl4 और टू माइनस। ये जो टू माइनस है ना, ये पूरे संकुल के ऊपर चार्ज है। देखो ये किसी क्लोरीन के ऊपर नहीं है, किसी निकल के ऊपर नहीं है, पूरे अणु के ऊपर चार्ज है। इसलिए हम यहां भी, यहां भी पूरी संरचना के ऊपर स्क्वायर ब्रैकेट बनाएंगे और आवेश यहां दिखाएंगे, अलग-अलग क्लोरीन पर आवेश नहीं लगाएंगे। ये आपकी संरचना हो गई, कॉपी में बना लिया होगा। ये चतुष्फलकीय संरचना, ये हमारा उदाहरण नंबर कौन सा है बोलना जरा,
दो।
दो। ये हुआ पूरा, ठीक है। ये देखो ऐसे की ऐसे ही है क्या, अब आपके सामने है ये तो भाई ऐसे की ऐसे ही है। यहाँ पर एक चीज और बता दी इन्होंने, बड़ी काम की बताई है, दो चीज बताई है, बताना जरा। पहली चीज मैंने कहाँ टिक करी है,
जय बंद कोण।
बंद कोण।
दूसरी
प्रकृति।
प्रकृति नहीं प्रकृति, ठीक है। तो ये हो गया बंध कोण। अब बंध कोण तो देखो बताने की कोई बात नहीं है, जहां संरचना चतुष्फलकीय आ गई उसका बंध कोण तो फिक्स ही है 109। आ, ये लो भाई, ये तो बड़ा खतरनाक काम हो गया। बताना जरा ये बंध कोण सही है क्या?
सर गलत है।
नहीं सर, एक सौ नब्बे है, इसकी
एक सौ अट्ठाईस डिग्री।
ये गलत है।
जगह एक सौ नौ आएगा।
हाँ, ये 100, ये किताब प्रिंट तो कर दी लेकिन पढ़ा नहीं किसी ने कि हमने क्या प्रिंट किया है, बच्चे क्या पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हो गया 109 डिग्री और 28 मिनट, ठीक है। तो ये चतुष्फलकीय जहां संरचना होती है ये तो कोण फिक्स होता है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। हमारी क्लास कभी भी कट सकती है भाई, दोबारा जुड़ जाना एक बार के लिए, ठीक है। तो ये इसमें तो कोई नई चीज नहीं है, ये हम, ये हमारा फिक्स है। चतुष्फलकीय संरचना चाहे कोई भी हो, उपसहसंयोजक यौगिक हो और चाहे नहीं हो, ठीक है, कोण इतना ही होता है, फिक्स है। ये चीज है, ये मैं अगली क्लास में बताने वाला हूं, यह मैं अगली क्लास में बताने वाला हूं, इसलिए एक मिनट के बाद में जुड़ जाना, ठीक है। हम्म, अब बताओ समझ में आ रहा है सुभाष, समझ में आ रहा है क्या तुमको?
हम्म, सुभाष बोलो। तो, तो बीच में कभी-कभी जुड़ते हो, कभी-कभी नहीं जुड़ते हो, ये क्या बात है भाई?
Technical program problem.
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, फिर भी कोशिश किया करो, है ना, जहाँ तक हो सके जुड़ा करो।
हाँ।